परिचय। सीमा दशहरी की छुट्टियाँ अपने माता पिता के साथ केरल में बिता रही है। उसने पानी की सतह पर कुछ अजीबो-गरीब नौकाओं को देखा। इन नौकाओं पर झोपड़ियाँ बनी थीं। उसने अपने पिता से इनके बारे में जानना चाहा। उसके पिता ने उससे कहा कि वे हाउस बोट यानी शिकारा हैं। पर्यटक उनमें ठहरते हैं तथा आसपास के सुंदर दृश्यों का आनंद लेते हैं। इस पाठ में आप भिन्न-भिन्न प्रकार के घरों के बारे में जानेंगे। आओ सीखें। कच्चे घर तथा पक्के घर के बीच अंतर स्पष्ट करना, अच्छे तथा स्वच्छ घर के गुणों को बताना, आश्रय के अन्य रूपों की सूची बनाना, भिन्न-भिन्न जंतुओं के आश्रयों को नाम देना। कच्चे घर, गीली मिट्टी, घास, पुआल तथा पत्तियों से बने घरों को कच्चा घर कहते हैं। उन्हें झोपड़ी भी कहते हैं। कच्चे घर गांवों में पाए जाते हैं। उन्हें बनाना सस्ता तथा आसान होता है, किंतु कच्चे घर आंधी, तूफान, वर्षा तथा भूकंप का सामना नहीं कर पाते हैं तथा नष्ट हो जाते हैं। पक्के घर ईंट, पत्थर, सीमेंट, कंक्रीट, लोहे तथा लकड़ियों से बने घरों को पक्का घर कहते हैं। वे नगरों व शहरों में पाए जाते हैं। वे महंगे होते हैं। पक्के घर मजबूत होते हैं तथा आंधी, तूफान, वर्षा तथा भूकंप का सामना कर सकते हैं। अच्छे घर। घर असामान्य मौसम से हमारी रक्षा करते हैं। घर छोटे या बड़े हो सकते हैं, किंतु अच्छे घर वे होते हैं जो स्वच्छ तथा हवादार हो, जिसमें बरामदे की तरह खुली जगह हो, रसोई के लिए अलग जगह हो, सोने के लिए अलग कमरे हों, स्नान घर तथा शौचालय अलग हों, अतिथियों के बैठने के लिए अलग जगह हो।
स्वच्छ घर। यदि हम खुशहाल व स्वस्थ जीवन जीना चाहते हैं तो हमें अपने घरों को स्वच्छ रखना होगा। ऐसा हम यह सुनिश्चित करके कर सकते हैं कि नाली नियमित रूप से साफ़ हो, कूड़े का निपटान रोज़ाना हो, कीड़े मकोड़े जैसे कि मच्छर, मक्खियाँ, तिलचट्टे इत्यादि का प्रजनन घर में या घर के आसपास ना हो। कुछ अन्य आश्रय स्थल। कच्चे तथा पक्के घर के अलावा कुछ अन्य प्रकार के आश्रय स्थल होते हैं। वे हैं हाउस बोट, इग्लू, कारवां। हाउस बोट नौकाओं पर बने घर होते हैं। वे पानी में तैरते हैं। वे केरल और कश्मीर इत्यादि में मिलते हैं। इग्लू बर्फ़ का घर होता है। वे एस्किमो द्वारा बनाए जाते हैं। वे ग्रीनलैंड में पाए जाते हैं। कारवां घुमंतु घर होते हैं। ऐसे घरों में पहिए लगे होते हैं। वे एक स्थान से दूसरे स्थान तक चल सकते हैं। ऐसे घर जिप्सियों द्वारा उपयोग में लाए जाते हैं, जो जहां तहां भटकते रहते हैं। घर सबसे अच्छे। मकान गीली मिट्टी, पुआल एवं पत्तियों या ईंट व मोर्टार से बनी संरचना होती है। घर एक वैसा मकान होता है जिसमें परिवार वास करते हैं। उनके ठहाके, खुशियाँ तथा प्यार किसी मकान को घर बनाते हैं। जंतुओं का आश्रय। मनुष्यों की तरह जंतुओं के भी उनके आश्रय स्थल होते हैं। मनुष्य अपने पालतू जंतुओं के लिए आश्रय स्थल बनाते हैं, जैसे कि कुत्ते के लिए कुत्ता घर, गायों के लिए छप्पर तथा घोड़े के लिए अस्तबल। अन्य जानवर अपना आश्रय स्थल स्वयं बना लेते हैं या खोज लेते हैं। पक्षी घोंसले बनाते हैं। मधुमक्खियाँ मधु के छत्ते बनाती हैं। उल्लू वृक्ष के कोटर में रहता है। शेर गुफाओं में रहता है। आओ खेलें बच्चों, अब समय है कुछ क्रियाकलाप करने का। जंतुओं का उनके आश्रय स्थल से मिलान करें।
हमने क्या चर्चा की? गीली मिट्टी, घास, पुआल तथा पत्तियों से बने घरों को कच्चे घर कहते हैं। ईंट, पत्थर, सीमेंट, कंक्रीट, लोहे तथा लकड़ियों से बने घरों को पक्के घर कहते हैं। अच्छे घर हवादार होते हैं। स्वच्छ घर हमें खुशहाल व स्वस्थ जीवन जीने में मदद करते हैं। कुछ अन्य प्रकार के आश्रय स्थल हाउस बोट, इग्लू तथा कारवां हैं। जंतु भी आश्रय स्थल में रहते हैं, जैसे कि कुत्ता घर, अस्तबल, छप्पर, गुफा इत्यादि।